Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल पे आपका स्वागत है। आज के वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टडी करेंगे पांच सबसे अच्छी दर्द निवारक दवाइयों के बारे में। तो जो सबसे अच्छी पांच बेस्ट पेन किलर्स जो दवाइयाँ होती है उसकी डिटेल स्टडी करेंगे और जानेंगे कि उनके और डोज क्या होते हैं, साइड इफेक्ट एंड वार्निंग के डिटेल स्टडी करते हैं आज के लेक्चर में। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being PharmaRocks family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, सीखिए अलग अलग बीमारियों के बारे में, उनके उपचार के बारे में, दवाइयों की use, dose, side effect, warning and contraindications को एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में PharmaRocks के ऐप ऊपर। तो अभी डाउनलोड करिए PharmaRocks की, जहाँ पे एक्सेस कर पाओगे मेडिसिन कोर्स को। Android user Android app download करें, आईफोन यूज़र ऐप स्टोर से लिंक आपको और डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी, या फिर nine zero one six three one two zero two zero number पे आप हमें कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। साथ ही हमारा सेकंड चैनल जिसका नाम है हॉलीवुड टू हिंदी एक्शन, उसको ज़रूर से सब्सक्राइब करें और वहाँ पे देखें अलग अलग हॉलीवुड की मूवीज़ को, वो भी अच्छी पिक्चर क्वालिटी के साथ हमारे सेकंड चैनल जिसका नाम है हॉलीवुड टू हिंदी एक्सप्लेन के अंदर। तो और सबसे पहले समझ लीजिए कि analgesic या फिर पेन किलर्स दवाइयाँ क्या है। तो ये ऐसी दवाइयाँ है कि जो शरीर में होने वाले पेन को, जो दर्द होता है उसको कम करते हैं और उनको analgesic दवाइयाँ भी कही जाती है कि स्पेशली उनका काम ये होता है कि जो पेन के जो सेंसेशन होते हैं उनको कम करना, कि जिससे आपका आपको जो है वो दर्द में से जो है वो राहत मिले। तो analgesic का जो मेन यूज़ होता है या फिर पेन किलर का मेन यूज़ होता है, उनके नाम के तरह ही पेन को किल करता है या फिर पेन में से आपको जो है वो मुक्ति देता है, मतलब कि रिलीव करता है आपका पेन, इसलिए उनको पेन RELIEVERS ड्रग भी कहा जाता है। तो अब बात करते हैं कि कौन से अलग अलग कंडीशंस में ये खासकर यूज़ की जाती है, जैसे कि सभी टाइप के दर्द के अंदर कि चलो आपको दांत में दर्द हो रहा है या फिर किडनी स्टोन का दर्द हो रहा है या फिर गैल ब्लेडर के स्टोन का दर्द हो रहा है या फिर आपको सिर दर्द जैसा हो रहा है, मसल्स में दर्द हो रहा है, आपको आर्थराइटिस मतलब कि गठिया रोग के अंदर आपको दर्द हो रहा है, या फिर जितने भी अलग अलग टाइप के दर्द है, जैसे कि आपकी बॉडी पेन कर रही है और बुखार भी है, तो सभी में ये analgesic यूज़ किए जाते हैं। तो अब बात करते हैं कि सबसे पांच बेहतरीन और पेन किलर ड्रग्स कौन से कि जिनके साइड इफ़ेक्ट भी बहुत कम होती हैं। तो एक है वो है एसिक्लोफेनेक, उसमें सबसे टॉप पे आएगा। सेकंड डाइक्लोफेनेक है, आइबुप्रोफेन है, पैरासीटामोल और कीटोरोलेक। तो अब समझते हैं उनके डोजेस के बारे में। तो एसिक्लोफेनेक के जो डिस्पर्सिबल टैबलेट्स भी अवेलेबल होते हैं कि जो आप टैबलेट को पानी में डालते हैं और वहाँ पे वो घुल जाती है और फिर वो आप पानी लेते हैं, या फिर उसके सस्टेन रिलीज टैबलेट्स भी अवेलेबल होते हैं कि जो आपको और लंबे समय तक दर्द में से जो है मुक्ति देती है। इवन उसके इंजेक्शन्स भी आते हैं वो और पेशेंट्स को लगाए जाते हैं। तो 100 मिलीग्राम जो है वो दिन में दो बार आप ले सकते हैं और, और लो DOSE से ट्रीटमेंट स्टार्ट करनी चाहिए। मतलब कि आप जो है वो मैक्सिमम 200 mg जितना DOSE जो है वो ले सकते हैं पर डे। तो अगर आप ये सस्टेन रिलीज टैबलेट यूज़ करते हैं PAIN KILLER के तौर पे तो डेली जो है वो एक टैबलेट जो है वो आपको लेनी चाहिए। और समझो कि डिस्पर्सिबल्स लेते हैं तो वन ज़ीरो वन दिन में दो बार जो है वो आप ले सकते हैं। तो हंड्रेड मिलीग्राम बीडी मतलब कि दिन में दो बार सौ मिलीग्राम जितना DOSE ले सकते हैं। अब बात करते हैं सेकंड जो है वो डाइक्लोफेनेक की। तो डाइक्लोफेनेक का DOSE रहता है पचास मिलीग्राम जितना दिन में दो बार या फिर दिन में तीन बार। तो और ट्वेंटी फाइव एम जी के भी उसके टैबलेट्स आते हैं, पचास मिलीग्राम में भी आते हैं। तो पचास मिलीग्राम दिन में तीन बार या फिर और पचास मिलीग्राम दो बार। तो उसका जो है वो मिनिमम DOSE की हम बात कर दें तो मिनिमम DOSE रहेगा आपका हंड्रेड एम जी जितना पर डे, और मैक्सिमम DOSE जो है वो उसका रहेगा वन फिफ्टी एम जी जितना। तो ज़्यादा से ज़्यादा आप एक सौ पचास एम जी या फिर आ, कम से कम सौ मिलीग्राम जितना DOSE जो है वो आपको लेना चाहिए कि जिससे आपके दर्द में से जो है वो राहत मिले। फिर आ, उसका ये इंजेक्शन भी लगाया जाता है। तो ये इंजेक्शन जो है वो सिर्फ और सिर्फ दिन में एक ही बार, वन से डे, दिन में एक ही बार ये इंजेक्शन जो है वो लगाया जाता है कि जिससे आपको लंबे समय तक जो है वो पेन में से राहत मिलता है। आगे बात करें तीसरे जो है वो ब्रूफेन की बात करें तो ब्रूफेन के जो टैबलेट्स आते हैं या फिर उसका आप सिरप या फिर सस्पेंशन फॉर्म में यूज़ करते हैं तो 400 मिलीग्राम से लेकर 800 मिलीग्राम जितना उसका DOSE रहता है दिन में और तीन बार। मतलब कि आप ये जो टैबलेट्स है 400 मिलीग्राम की वो दिन में तीन बार जो है वो खा सकते हैं। और यूजुअली लो DOSE से ट्रीटमेंट स्टार्ट करते हैं, इसलिए कई बार पेशेंट्स को ये 200 मिलीग्राम वाली टैबलेट्स भी दी जाती है कि वो दिन में तीन बार लेते हैं कि जिससे सिक्सटी एम जी जितना DOSE जो है उनकी बॉडी में जाए। और अगर आप 400 मिलीग्राम तीन बार लेते हैं तो टोटल 1200 मिलीग्राम जितना DOSE जो है वो आपके बॉडी के अंदर जाएगा। चौथे मेडिसिन के बारे में समझने से पहले मैं आपको बता दूं कि जो लेटेस्ट ट्रेंडिंग जो मूवी है स्पाइडरमैन नो वे होम, उसको आप जो है वो देख सकेंगे हमारी सेकंड चैनल पे कि जिसका नाम है हॉलीवुड टू हिंदी एक्सप्लेन की लिंक हमने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, एज वेल एज जो कमेंट बॉक्स के अंदर भी हमारी ये जो सेकंड चैनल है हॉलीवुड टू हिंदी एक्सप्लेन, वहाँ आप अलग अलग ये जो हॉलीवुड की मूवीज़ उसमें जो सबसे ट्रेंडिंग मूवीज़ है, वेब सीरीज़ वगैरह है, उसको अच्छे से पिक्चर क्वालिटी के साथ देख पाओगे हिंदी में एक्सप्लेन की हुई स्टोरी के साथ। तो अभी सब्सक्राइब करें सेकंड चैनल और वहाँ पे और देखिए लेटेस्ट ट्रेंडिंग मूवीज़ को। आगे सीखते हैं अब, और चौथी जो हमारी मेडिकेशन वो है पैरासीटामोल। तो पैरासीटामोल के मैं डेली DOSE के बारे में आपको बता दूं तो 500 मिलीग्राम जितना आप DOSE ले सकते हैं हर चार से लेकर छः घंटे के टाइम इंटरवल के ऊपर। तो पैरासीटामोल के हम बात करें तो मिनिमम तीन टैबलेट्स जो आप दिन में खा सकते हैं, मतलब कि 500 मिलीग्राम इंटू थ्री टैबलेट्स, मतलब कि पंद्रह सौ मिलीग्राम जितना DOSE जो वो आप दिन में ले सकते हैं। मैक्सिमम DOSE जो होता है एडल्ट के लिए वो रहता है चार हज़ार मिलीग्राम पर डे, मतलब कि ये कहा जाता है कि मैक्सिमम टॉलरेट कर सके उतना DOSE रहता है ये, बट मिनिमम आप समझो कि पंद्रह सौ एम जी या फिर दो हज़ार एम जी जितना DOSE लेते हैं तो भी जो है वो इनफ रहता है कि जो आपका दर्द भी कम करता है और बुखार हो तो वो भी कम कर देता है। तो जब आपको बुखार है या फिर दर्द है या फिर दोनों प्रॉब्लम है तब ये सबसे अच्छा PAIN KILLER रहता है। इवन PARACETAMOL प्रेगनेंसी के दौरान भी एक सेफ PAIN KILLER मेडिसिन के तौर पे आप ले सकते हैं। पांचवे की हम बात करें तो वो है KETOROLAC, तो उसका जो DOSE है वो है 10 से लेकर 20 मिलीग्राम ओरली हर छः घंटे पे, और मैक्सिमम आप जो है वो 90 एम जी जितना DOSE ले सकते हैं पर डे। तो यहाँ पे आप समझो कि ये 10 मिलीग्राम के समझो कि आप ये टैबलेट है तो वो आप दिन में चार भी खा सकते हैं, या फिर आप डिस्पर्सिबल टैबलेट ले रहे हैं तो उसको पानी में अच्छे से डिज़ोल्व करानी चाहिए। पानी में जैसे ही टैबलेट घुल जाती है तो वो पानी को आपको तुरंत ही पीना होता है, और वो भी आप दिन में चार टैबलेट ले सकते हैं या फिर मैक्सिमम 90 एम जी पर डे जितना DOSE भी ले सकते हैं। अब बात करते हैं ऐसे PAIN KILLER की जो पीरियड्स के पेन के दौरान आप ले सकते हैं, तो वो है मेफेनेमिक एसिड, कि वो एक सबसे बेस्ट और पॉपुलर PAIN KILLER के तौर पे आप यूज़ कर सकते हैं, कि जिसका DOSE रहता है 250 से लेकर 500 मिलीग्राम दिन में तीन बार, और जो है वो हर आठ घंटे पे ये जो DOSE लेना चाहिए, और मैक्सिमम आप 1500 मिलीग्राम जितना DOSE ले सकते हैं दिन में एक बार। तो यहाँ पे उसके कुछ आप पॉपुलर ब्रांड्स देख सकते हैं, तो इनमें से कोई भी आप जो है वो यूज़ करते हैं, स्पेशली उसके अंदर कंटेंट होना चाहिए वो है मेफेनेमिक एसिड। अब बात करते हैं कि समझे कि प्रेगनेंसी के दौरान पेन होता है तो उसमें कौन सी दवाई ले, तो वो है पैरासीटामोल। पैरासीटामोल जो है वो सबसे सेफ़ दवाई है और वो और दिन में दो बार या फिर दिन में तीन बार जो है वो आप उसको ले सकते हैं। अगर आप दिन में तीन बार का कॉम्बिनेशन बनाओगे तो भी और सेफ़ रहेगा, या फिर दिन में दो टैबलेट्स लेते हैं तो भी आपके लिए सेफ़ रहेगा। अब बात करते हैं कुछ एडवर्स इफेक्ट की कि जो SIDE EFFECTS क्या होती है PAINKILLERS अगर आप लंबे समय तक लेते हैं तो उनके कारण आपको वॉमिटिंग हो सकती है, स्टमक में पेन हो सकता है, अल्सर मतलब कि आपके पेट के अंदर जो है वो अल्सर हो सकता है, वहाँ पे छाले बन सकते हैं कि जिसको पेप्टिक अल्सर कहा जाता है, तो लंबे समय तक वो नहीं लेनी चाहिए। फिर आपके लीवर को भी वो डैमेज कर सकते हैं अगर आप काफ़ी लंबे समय तक यूज़ करते हैं। और एपिगैस्ट्रिक पेन हो सकता है, मतलब कि आपके जो स्टमक है वहाँ पे आप जो है वो दर्द जैसा महसूस कर ले, आपके जो गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक में जो स्टमक का रीजन है वहाँ पे आपको दर्द महसूस हो, आपको उल्टी हो और जी घबराए ऐसा कंडीशन हो, इनडाइजेशन मतलब कि अपाचन की कंडीशन कुछ लोगों को उसके कारण, और दस्त मतलब कि डायरिया जैसी कंडीशन हो जाती है, और सीने में जलन जैसा फील करते हैं जिसको हार्ट बर्न कहते हैं, और, और कुछ लोगों को लॉस ऑफ एपेटाइट मतलब कि पसंदीदा खाना सामने होने के बावजूद आपको खाना खाने का मन नहीं होता, तो ऐसे कुछ SIDE EFFECTS डेवलप होते हैं PAINKILLERS के कारण। आगे बात करते हैं उनके कुछ CONTRAINDICATIONS की। तो कौन से कंडीशन में PAINKILLERS को नहीं खानी चाहिए या फिर PARACETAMOL के सिवाय जो दूसरे कुछ PAINKILLER है उनको बहुत ही प्रिकॉशंस के साथ लेनी चाहिए कि अगर आपको हार्ट की बीमारी है, आपको आर्टरीज रिलेटेड प्रॉब्लम, मतलब कि आपको C V S cardiovascular system related problem है कि आपका समझो कि हार्ट अच्छे से काम नहीं कर रहा, आपके ब्लड वेसल्स अच्छे से काम नहीं कर रहे, तो भी ये मेडिकेशन आपको नहीं लेनी है। फिर आपको ऑलरेडी पेप्टिक अल्सर है कि चाहे वो गैस्ट्रिक रीजन में है, डिओडिनल रीजन में है या फिर आपके इसोफेगस के रीजन में है, आपको आईबीडी का प्रॉब्लम है, इन्फ्लेमेटरी बाउल डिसीज, या फिर आपके लीवर आपका काम नहीं कर रहा या फिर लीवर ऑलरेडी डैमेज है, किडनीज आपकी अच्छे से काम नहीं कर रही या फिर किडनी डैमेज है। फिर बच्चों में उसको जो है वो अवॉइड करनी चाहिए। बच्चों के लिए सिर्फ और सिर्फ PARACETAMOL, सिर्फ और सिर्फ PARACETAMOL, वो भी PARACETAMOL किड या फिर उसका जो सिरप आता है वो ही बेस्ट रहेगा। सेम प्रेगनेंसी के लिए भी PARACETAMOL जो है वो आप यूज़ कर सकते हैं। एसिक्लोफेनेक की बात करें जो PAINKILLER है वो फर्स्ट सिक्स मंथ की जो प्रेगनेंसी होती है उसमें भी आपको नहीं लेनी चाहिए। तो ये थे ये दवाई के CONTRAINDICATIONS. हमारे सेकंड चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें जिसका नाम है हॉलीवुड टू और Hindi explain. Medicine course access करें PHARMAROCKS की मोबाइल एप्लीकेशन के ऊपर और सीखे दवाइयों के बारे में उनके basic use, dose, side effect, warning and contraindications को एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में PHARMAROCKS के ऐप ऊपर व्हाट्सएप कर सकते हैं nine zero one six three one और टू ज़ीरो टू ज़ीरो पे, या फिर डायरेक्टली डाउनलोड करें PHARMAROCKS Android user Android app download करें आईफोन यूज़र ऐप स्टोर से, और लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, या फिर nine zero one six three one two zero two zero number पे आप हमें कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। Good luck and all the best.